दोस्तों, अगर आप भी krunal Pandya को एक बेहतरीन ऑलराउंडर मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अपने पहले डेब्यू मैच में ही शानदार प्रदर्शन करने वाले krunal Pandya का Rohit Sharma को लेकर एक बड़ा बयान आया है, जिसको सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। तो दोस्तों, आपको बताते हैं उस बयान के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि krunal Pandya और हार्दिक पांड्या में कौन बेहतरीन ऑलराउंडर है? इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताइए। भारत और इंग्लैंड के बीच में सीरीज का पहला वनडे मैच तेईस मार्च को पुणे के स्टेडियम में खेला गया। इस मैच का टॉस इंग्लैंड के कप्तान मॉर्गन ने जीता और गेंदबाजी करने का फैसला किया। भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत Rohit Sharma और शिखर धवन ने की। भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी रही और शिखर धवन ने भारतीय टीम के लिए सबसे ज्यादा अंठानवे रनों की पारी खेली। उसके बाद अंत में kl rahul ने बासठ रनों की नाबाद पारी खेली, जबकि उसके साथ अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच खेल रहे krunal Pandya ने पहले ही मैच में अपना जौहर दिखाते हुए इंग्लैंड के गेंदबाजों को दिन में तारे दिखा दिए। krunal Pandya ने इकतीस गेंदों में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए अट्ठावन रनों की नाबाद पारी खेली, जिसमें सात चौके और दो गगनचुंबी छक्के शामिल थे। जिसके बाद भारतीय टीम तीन सौ सत्रह रन का विशाल स्कोर खड़ा करने में कामयाब रही। तीन सौ अठारह रनों का पीछा करने उतरी इंग्लैंड की टीम की शुरुआत बेहद ही खतरनाक रही और ऐसा लग रहा था कि शायद इंग्लैंड की टीम ये मैच जीत जाएगी, लेकिन गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन किया। इस मैच में इंडिया टीम की वापसी कराई और इंग्लैंड की टीम को इस मुकाबले में छियासठ रन से शिकस्त दे दी भारत ने। गेंदबाजी में krunal Pandya ने एक विकेट लिया, जिसके बाद उन्हें कमाल का मोमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। उसके बाद ही krunal Pandya का बड़ा बयान सामने आया। जब उनसे उनके इस प्रदर्शन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने इसका खुलासा करते हुए कहा कि मैंने I P L में मुंबई इंडियंस के लिए काफी क्रिकेट खेला है और Rohit Sharma उस टीम के कैप्टन है। Rohit Sharma ने मुझे बहुत ही ज्यादा सपोर्ट भी किया है और गेंद से लेकर बल्ले तक हर चीज में मेरी मदद भी की है। Rohit Sharma ने मेरी बल्लेबाजी में सुधार करवाते हुए मुझे हर वो तकनीक बताई जिससे मैं अपनी बल्लेबाजी में सुधार कर सकता था, क्योंकि Rohit Sharma ने मुझे हमेशा से ही छोटे भाई की तरह ट्रीट किया है और मुंबई इंडियंस की टीम में इतने बड़े बड़े खिलाड़ी होने के बाद भी उन्होंने मुझे टीम में जगह दी, जिसकी वजह से मैं अपने खेल में परिवर्तन ला पाया और मैंने अपनी बल्लेबाजी में बहुत बदलाव भी किया, जिसकी वजह से आज जब मुझे भारतीय टीम में खेलने का मौका मिला तो भारतीय टीम के लिए अच्छा परफॉर्म कर पाया, जिसकी वजह से जब हमारी टीम को जरूरत थी रन बनाने की और पिच पर खेलने की, जिसकी वजह से जब हमारी टीम को जरूरत थी रन बनाने की तो मैंने रन बनाए, जिसकी वजह से मैं बेहद खुश हूं और मैं Rohit Sharma को अपना आइडियल मानता हूं। उन्होंने मेरी हर मोड़ पर मदद की है और मुझे क्रिकेट में बहुत कुछ सिखाया है, जिसको ध्यान में रखते हुए आज इस फील्ड पर मैं उतरा था और उनकी ट्रिक्स मेरे सामने थी जो पूरी तरह से काम कर गई, जिसकी वजह से आज मैं अपनी टीम के लिए बेहतर परफॉर्म कर पाया। गेंदबाजी में भी मैंने एक विकेट लिया, जो कि मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है, क्योंकि ये मेरा पहला मैच था जिसमें मैंने परफॉर्म किया और हमारी टीम इस मैच को जीत पाई। लेकिन दोस्तों, आप krunal Pandya के इस प्रदर्शन को दस में से कितने नंबर देना चाहेंगे? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।